नमस्कार मित्रों, गदर टू 11 अगस्त को रिलीज़ हुई थी और आज गदर टू को रिलीज़ हुए लगभग तीन सप्ताह से अधिक का समय बीत चुका है, लेकिन फिल्म बिना रुके बिना थके लगातार चलती जा रही है और हर बीतते दिन के साथ ये फिल्म लगातार कई रिकॉर्ड्स भी तोड़ती जा रही है, तो कई रिकॉर्ड्स बनाती भी जा रही है। गदर टू की अर्निंग की बात करें तो फिल्म ने अपने प्रथम सप्ताह में दो सौ चौरासी करोड़ रुपए से अधिक की कमाई की। दूसरे सप्ताह में एक सौ चौंतीस करोड़ से अधिक की अर्निंग की। फिल्म ने अपने तीसरे सप्ताह में भी लगभग तिरसठ करोड़ रुपए कमाए हैं। तो कुल मिलाकर इन तीन सप्ताह में फिल्म ने चार सौ बयासी करोड़ से अधिक का कलेक्शन किया है और अब फिल्म अपने चौथे सप्ताह में आ गई है और निश्चित रूप से चौथा सप्ताह पूरा होते होते फिल्म 500 करोड़ का आंकड़ा पार कर जाएगी। और इसी के साथ ये तथाकथित हिट फिल्म पठान और बाहुबली हिंदी के बाद तीसरी हिंदी फिल्म बन जाएगी जिसने 500 करोड़ की सीमा रेखा को पार किया। इसके बाद एक दौड़ आरंभ होगी गदर टू के नंबर वन बनने की। वैसे मित्रों, गदर आज जहां भी आ गई है ये कोई छोटी बात नहीं है। यहाँ तक पहुंचने का गदर का सफ़र बहुत ही कांटों भरा रहा है, लेकिन गदर के प्रति ये जनता का अपार प्यार ही है जो हर कठिनाई को पीछे छोड़ते हुए उसे यहाँ तक ले आया है। अन्यथा गदर टू हिट हो, वो हिस्ट्री क्रिएट करे, ऐसा बहुत से लोग नहीं चाहते थे। इसी कारण से गदर की रिलीज से पहले पूरा इकोसिस्टम उसे इग्नोर कर रहा था। रिलीज के बाद लगातार नेगेटिव रिव्यू दिए गए, लेकिन जनता ने जब गदर का साथ नहीं छोड़ा तो उसका एचडी प्रिंट सोशल मीडिया पर वायरल करवा दिया गया। सनी देओल जी के खिलाफ नेगेटिविटी फैलाने के लिए उनके कुछ वीडियोस वायरल करवाए गए। आखिर क्या नहीं किया गया। गदर की सफलता को रोकने के लिए हर संभव प्रयास किया गया, लेकिन जनता के आगे किसी की नहीं चलती, चाहे कोई भी क्यों ना हो। और अपार जनसमर्थन के कारण ही आज गदर टू इतिहास रच चुकी है। मित्रों, जनता थक चुकी थी पाकिस्तान प्रेम, नक्सल प्रेम से भरी हुई फिल्में देख देख कर। ऐसे में गदर टू ने लोगों को एक अवसर दिया कि वो अपने ही देश, अपनी ही संस्कृति का अपमान देखने के स्थान पर कुछ और भी देख सकते हैं। मित्रों, अब तो प्रतीक्षा आरंभ हो गई है गदर थ्री की। लोग गदर थ्री देखने के लिए उत्सुक हैं और ये तो लगभग तय है कि गदर थ्री आएगी, लेकिन देखना ये होगा कि कब तक आएगी। वैसे जिस तरह से दो दशक लंबी प्रतीक्षा हमें गदर टू के लिए करनी पड़ी है, उतनी लंबी प्रतीक्षा तो नहीं करनी पड़ेगी। आशा यही है कि अनिल शर्मा जी गदर थ्री के साथ भी न्याय करेंगे और एक ऐसी कहानी के साथ सामने आएंगे जो फिर से रिकॉर्ड्स तोड़ने की क्षमता रखती हो। इसके साथ ही गदर थ्री में उन गलतियों को नहीं दोहराया जाएगा जो कि गदर टू में हुई हैं, ताकि गदर थ्री एक परिपूर्ण फिल्म बने और गदर 2 ने जो रिकॉर्ड सेट करके दिए हैं उन्हें गदर 3 ही तोड़ पाए। गदर 2 की एक कमी पर तो मैंने वीडियो भी बनाया था। आप लोगों को अगर संक्षेप में बताऊं तो वो कमी ये है कि गदर 2 में एक भी देशभक्ति सॉन्ग नहीं है जिसे सुनकर लोग झूम उठें। गदर 2 स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर रिलीज़ हुई थी तो इसमें देशभक्ति का एक गीत तो होना ही चाहिए था। आज भी हम लोग जब देशभक्ति के गीतों की बात करते हैं तो पुरानी फिल्मों के गीत हमारे कानों में गूंजते हैं। आप मेरा वो वीडियो देखिएगा, आप लोगों को अच्छा लगेगा, आप समझ पाओगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। वैसे आप सभी को क्या लगता है गदर 2 कहाँ तक पहुँचेगी, अभी कितना और कमाएगी, बाहुबली और पठान के रिकॉर्ड्स कब तक तोड़ पाएगी, तोड़ पाएगी या नहीं तोड़ पाएगी? जो भी आपके मन में है आप कमेंट सेक्शन में लिख कर बता सकते हैं। वीडियो को अंत तक सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम, जय माँ भारती।